Good morning, good morning, good morning. Jyoti ji ने ये न्यूज़ सेंड कर दी थी, कम से कम दो या तीन दिन हो गए इस न्यूज़ को सेंड किए हुए, लेकिन मैंने वीडियो अभी नहीं बनाई थी, लेकिन मैं इसको अभी बनाना भी नहीं चाहता था क्योंकि इसके ऊपर एक्शन जो है वो अभी नहीं लिया जाना था। ये न्यूज़ ये मान लो कि आपको दस पंद्रह दिन पहले मिल रही है, लेकिन वही बात है ना, फिर एक महीने पुरानी न्यूज़ मैं एक महीने बाद बताऊँ उसका भी कोई तुक नहीं बनता, इसलिए मैं आपको सूचित कर देता हूँ, लेकिन इसके ऊपर अभी एक्शन नहीं होने वाला, ये भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। इसलिए मैंने इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाई थी, मैं सोच रहा था क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ। तो यहाँ पर आप जो है सोच सकते हो कि मिनटों में संक्रमितों की पहचान के लिए रैपिड एंटीजन टेस्ट शुरू होने वाले हैं। ये जो अपना कोविड नाइन्टीन है उसके कारण जो उससे रिलेटेड अब आपके पास काम के मैसेज आने वाले हैं। और मैंने ये वीडियो इसीलिए नहीं बनाई क्योंकि अब तो मंथ का एंड होता ही जा रहा है, ये मान लो दो तीन दिन बाद तो बस चार या पाँच दिन रहने वाले मंथ के, तो फिर हालांकि काम के मैसेज तो देख लो कभी भी आ सकते हैं, लेकिन जो मोस्टली देखा जाता है ना वो काम के मैसेज वो आते हैं चार या पाँच तारीख के बाद, जो आपकी नई डेट होती है चार पाँच तारीख के बाद, उसके बाद काम के मैसेज आते हैं, उसके बाद आपका ये एक्शन स्टार्ट होने वाला है। तो अभी भी वैसे भी अगर कुछ ज़्यादा केस बढ़ेंगे, अभी लॉकडाउन स्थिति भी होने वाली है, अब नए नए रूल लागू होने वाले हैं, जैसे कि शादी में तीस से पचास से ज़्यादा आदमी ना हो, या फिर एस डी एम से परमिशन लेनी पड़ेगी, ये ऐसे सौ सिस्टम चला रखे हैं धीरे धीरे। तो अब बहुत ही जल्दी टेस्ट करने के लिए अब बंदे भी चाहिए, और बंदे कैसे होंगे, हेल्पर, एक हेल्पर टाइप जरूरत होती है। अब उसमें सक्षमों को यूज लिया जाएगा। कैसे लिया जाएगा कि टीचर्स, आंगनबाड़ी वर्कर्स, सक्षम युवाओं की लग सकती है ड्यूटी। ये लगभग लगभग टीचर्स की, ये देखो इलेक्शन में हर बार ड्यूटी लगती है। आंगनबाड़ी वर्कर होगी, ये तो भाई लगभग ये एक टाइप आजकल आशा जैसी ही काम करती हैं, जो आशा काम करती हैं अपने गांव में भाई, जो टिक्के लगा दे छोटे बच्चों की, कब पैदा हुए कुछ लिख कर लेके जाना, ठीक है, समझ रहे हो। और उसमें हेल्प करते हैं आजकल सक्षम युवा। सक्षम युवा अपने ऑलराउंडर हैं, हार्दिक पांड्या की तरह, ठीक है। तो ये भी ये कुछ भी कर सकते हैं, चाहे इनसे बॉलिंग करवा लो या बैटिंग करवा लो, ऑलराउंडर हैं, फास्ट फास्ट करवा लो या स्लो करवा लो, ठीक है। तो यहाँ पर जो न्यूज़ आई है वो आप लोगों को पढ़ सुना देता हूँ। <laughs> हार्दिक पांड्या नाम लेने बाद मेरे को ये ये मेरे को आईपीएल दिखाई दे रहा है, ये <laughs> आईपीएल आईपीएल <laughs> ठीक है दोस्तों। I D A S P state incharge doctor Usha Gupta ने कोरोना से निपटने के लिए हेल्थ विभाग की तैयारियों को लेकर के नई रणनीति बनाई है। डॉक्टर गुप्ता ने कहा है कि सभी जिलों में कोरोना संक्रमित का शीघ्र पता लगाने के लिए कोरोना की चैन को तोड़ा जा सकता है। देखो जितना जल्दी पता चलेगा ना उतनी जल्दी ही पता लगेगा। जैसे मान लो कोई आज इसका मेन मेन मोटा रीजन यही होता है, देखो वीडियो एंड तक देखना, आप लोगों को काफ़ी ऐसी नॉलेज मिलने वाली जो आप लोगों को नहीं पता, ठीक है। इसका मेन उद्देश्य यही होता है कि जिसको हो जाता ना ये वायरस तो उसको सात या आठ दिन बाद पता चलता है और तब तक वो औरों को भी फैला देता है। तो इसीलिए एक नई चीज़ स्टार्ट की जा रही है कि उससे पहले मैं आप लोगों को एक बार और बता देता हूँ, ये बात दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल जी ने बोली थी कि, और ये अब यूपी में भी होने वाले हैं, ये जो बच्चे 20 साल से 25 साल के ऊपर के हैं ना, सबको टीके लगाने वाले हैं, ठीक है। और ये टीके अरविंद केजरीवाल ने ऐसा बोला था कि मैंने सुना था टीवी में, तो बाकियों में भाषण नहीं सुनता, लेकिन वो एक असली मैं उसको कुछ मानता हूँ, ठीक है। बाकी अपना कुछ लेना देना नहीं हो तो दिल्ली का सीएम अपना तो है ही नहीं, ठीक है, लेकिन उसका भाषण मेरे को अच्छा लगा तो उसकी मैं बता रहा हूँ। उसने एक बात बोली थी कि उन्होंने कि भाई देखो इज्जत करनी चाहिए, ठीक है। तो उन्होंने एक बात बोली थी कि ये जो इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं ना, इससे वायरस ख़त्म नहीं होता, लेकिन जो आपकी ह्यूमिनिटी पावर है, जो मतलब ये आप बोल देते हैं कि अपनी सहन शक्ति, ये सीरियस नहीं होने देगी। जैसे कि मतलब एक तो नॉर्मल बंदा है और एक जिसको इंजेक्शन लगे हुए हैं वो बंदा है, और दोनों को कोरोना वायरस होता है तो जिसको इंजेक्शन नहीं लगा हुआ है ना वो सीरियस केस तक जा सकता है, मतलब ज़्यादा मौत के मुंह तक जा सकता है वो। लेकिन जिसको टीके लग चुके हैं वो सीरियस नहीं होगा, उन्होंने ये बात बोली थी। तो इससे मतलब काफ़ी जो बीमारी ज़्यादा जड़ तक पहुंच जाती है वो जड़ तक नहीं पहुंचेगी, बस मोटा मोटा ऊपर तक रह करके पेशेंट सीरियस नहीं होगा। हालांकि हो टीका लगने के बाद भी सकता है वो संक्रमित, लेकिन ज़्यादा सीरियस नहीं होगा, ये बात हमेशा याद रखना, ठीक है। अगर आपको किसी को ऐसा लगता है कि भाई मेरी ह्यूमिडिटी पावर बहुत ही कम है, जैसे कि मेरी कम है ह्यूमिडिटी पावर, कि सबसे पहले खांसी जुकाम चलते हैं तो मेरे को लग जाते हैं, तो उसी तरह भाई एक आपको लोगों में रिकमेंडेशन करना चाहता हूँ कि दो दो मास्क लगाएँ, ठीक है। मैं कुछ दो दिन से अस्पताल में जाके आया था, मेरी तो कुछ तबीयत ख़राब थी, ठीक है, लेकिन हालांकि मेरे को कोरोना नहीं है, ठीक है। तो मैं वहाँ पर जाके आया था, तो लेकिन वहाँ पर मैंने देखा कुछ स्टाफ तो एक भी मास्क नहीं लगा रखा था, लेकिन कुछ स्टाफ ने और डॉक्टरों ने दो दो मास्क पहन रखे थे, क्योंकि एक मास्क क्या होता है कि या तो थोड़ी सी नीचे आ जाता है या फिर नाक के नीचे आ जाता तो वो हो जाता है, लेकिन डबल मास्क है ना, डबल बेनिफिट, डबल प्रोटेक्शन, ठीक है। ये बात हमेशा याद रखना। कुछ ऐसी ऐसी बातें होती हैं भाई जो आप लोगों को शायद टीवी में देखने के लिए नहीं बताई जाएंगी, ठीक है। डॉक्टर गुप्ता ने कहा कि सभी जिलों में कोरोना संक्रमित को शीघ्र पता लगाने की कोरोना की चेन तोड़ी जा सकता है। यह काम अकेले R T P C R test से संभव नहीं। R T P C R जो अपना है ना उससे थोड़ा टाइम लगता है, उससे संभव नहीं है, इसलिए रैपिड एंटीजन टेस्ट शुरू होने वाले हैं। एक या दो दिन नहीं बल्कि चंद मिनटों में संक्रमित होने की पुष्टि होगी। ये नए नए टेस्ट आते जा रहे हैं क्योंकि जिस हिसाब से भाई रफ्तार बढ़ रही है वायरस की, जो अपना काउंटिंग होता है दिल्ली, आज एक लाख आए, डेढ़ लाख आए, दो लाख आए, उस हिसाब से और भी अब जल्दी जल्दी पता लगाओ, जल्दी बीमारी को ख़त्म करो यार, ठीक है। तुरंत रोगी को आइसोलेट किया जाएगा ताकि इधर उधर घूमकर कोरोना न फैलाए। एक लाख टेस्ट किट को डिस्ट्रीब्यूट किया है <clears throat> और बाकी दो लाख पाइपलाइन में हैं, पाइपलाइन में <laughs> अच्छा। इसके अलावा कोविड जो पेशेंट के लिए किस अस्पताल में कितने बेड हैं, कितने खाली व भरे हैं, उनके लिए जिला स्तरीय पोर्टल शुरू होगा।
ताकि आप लोगों को सभी को पता चल जाएगा कि कैसे काम पर क्या क्या होने वाला, ठीक है। गंभीर रोगियों के लिए जो है रेमडेसिविर इन जो इंजेक्शन भी उपलब्ध होने लगे हैं। देखो इंजेक्शन तो अगर आप लोगों को देखो, एक यूपी सरकार ने किया क्या, शायद उसी ने किया, ठीक है। तो उसने अभी अनाउंसमेंट किया था कि, कि भाई जो है 20 साल के ऊपर के बच्चे ना, हम सभी को लगाने वाले हैं, क्योंकि आजकल पता नहीं बच्चों की इम्यूनिटी पावर बहुत कम होती है, ठीक है। तो किसी को ज़्यादा सीरियस ना हो बच्चे मरे ना, जो बूढ़ों को टीका लगाया जाता जा, जा, जा रहा है, तो धीरे धीरे बस, क्योंकि इस साठी में जब बूढ़े हो जाते हैं उसकी उसके बाद इम्यूनिटी पावर बहुत कम हो जाती है, मतलब सहनशीलता नहीं होती है। मतलब जैसे एक तो नौजवान लड़का है वो तो अपना मतलब बुखार हो जाता है, खांसी जुकाम हो जाता है, बिना गोली दवाई भी ठीक हो सकता है, लेकिन एक बुढ़ा आदमी होता है उसको गोली दवाई देने के बाद भी वो मुश्किल से ठीक होता है। इसी को इम्यूनिटी पावर बोलते हैं कि मतलब बिना गोली दवाई ले भी अपने आप रिकवरी कर लेता शरीर जवानी में, लेकिन बुढ़ापे में वो रिकवरी नहीं कर पाता। जैसे कि बुढ़ापे में नया खून नहीं बन पाता, जवानी में तो नया खून बन जाता है, आप ही खून दान कर देते हैं तो भी नया खून बन जाता है। किसी को देखा कि मतलब अस्सी साल के बुढ़ा है और किसी ने खून दान कर दिया, देखा कभी सुना है? तो वही वाली बात है भाई। तो यहाँ पर क्या बोला गया कि गंभीर रोगियों के लिए ये बता दिया, सात सौ इंजेक्शन आ चुके हैं, एक हज़ार इंजेक्शन सोमवार तक पहुंचेंगे, ठीक है। और इसी यहीं से गए, इस आगे, अच्छा यहीं से है, ठीक है। अच्छा, कॉन्टैक्ट्स और ट्रेसिंग, होम आइसोलेटेड रोगियों की निगरानी इत्यादि कामों के लिए टीचर्स, आंगनवाड़ी वर्कर, सक्षम युवा, ए ए एन एम और G N M, ex service man व अच्छो भाई साहब, इसमें तो मतलब बहुत सारा रेड क्रॉस से स्टाफ लिया जाएगा, मतलब अलग अलग टाइप से स्टाफ लिया जाएगा। इसमें सक्षम युवा भी इंक्लूड है भाई। ये देखो हेल्प ज़रूर होंगी इससे। और अगर आप लोगों की कहीं पे ड्यूटी आ जाती है ना भाई, तो देखो मैं आप लोगों से एक रिकमेंड करना चाहता हूँ कि अपना डबल मास्क ज़रूर लगाना है। और डबल मास्क लगा लोगे और अपना हाथ अगर देखो हो सके तो बार बार धोना है। देखो भाई बीमारी को, कोई भी बीमारी हो हल्के में नहीं लेना चाहिए, ठीक है। अपना हाथ बार बार धो। अगर मान लो भाई आप कई ऐसी जगह की अपना हाथ धो नहीं सकते, कुछ एक घंटा हो गया, दो घंटे हो गए, आपने काफ़ी जगह पर हाथ लगा दिया, लेकिन वो अपना हाथ अपनी जो गर्दन है ना इससे ऊपर टच मत होने दियो, नीचे टच हो जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन अपनी गर्दन से, शोल्डर से ऊपर अपने हाथ को मत ले जाइए, कहीं आँखों में खुजला दो, कानों में खुजला दो, मुँह पे खुजला दो, ऐसा मत करियो, ठीक है। और अकेला सिंगल मास्क होता है, जब आप बोलते हैं तो थोड़ा या तो ऊपर हो जाता है या फिर नीचे हो जाता है, इसलिए मैं डबल मास्क बोल रहा हूँ ताकि आपको बार बार अपना चेहरे पर हाथ ना लगाना पड़े। कई बार आप क्या करते हैं कि हर जगह हाथ लगा देते हैं और अपना मास्क थोड़ा नीचे हो जाता है, आप बोलते हैं या फिर गर्दन इधर उधर घुमाते हैं, तो फिर बार बार आप पकड़ के ऊपर नीचे करते रहते हैं, मास्क को सेटिंग करते रहते हैं। तो उस हिसाब से जो आप इतनी दूर जगह पर, नए जगह पर हाथ लगाए हैं और वही जगह पर आप हाथ मास्क तक पहुँचा रहे हैं तो डायरेक्ट कीटाणु अंदर जा रहे हैं, तो ऐसे करने से बचना है, ठीक है। और डबल डबल प्रोटेक्शन हो गए तो आप लोग काफ़ी बेनिफिट में हो गए भाई, ये आप लोगों के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ और भी बताई गया है कि हाँ टीचर आंगनबाड़ी ये बता दिया हमने। तो यहाँ पर एक और है कि पंद्रह डॉक्टरों और पंद्रह डॉक्टर और मिले तो वार्ड के सभी वेंटिलेटर अच्छा वेंटिलेटर पर मरीजों की भर्ती का उनका इलाज संभव है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि कोरोना काल के दौरान कई डॉक्टर अस्पताल छोड़कर चले गए हैं, ताकि किसी ने अच्छा वी आर एस ली तो कोई इस्तीफा दे गया तो कोई तबादला करा के चले गए। भाई बीमारी से सबको डर लगता है, कोई भाग गया कोई क्या कर गया, लेकिन अभी भी डॉक्टर की हिम्मत हुई ऐसे भयंकर बीमारी में उनका डेली ही ये काम है कि इलाज कर रहे हैं। ऐसे में आइसोलेशन वार्ड के संचालन के लिए डॉक्टर व स्टाफ नर्सों की डिमांड उच्च अधिकारियों तक पहुंचने लगी है। डिमांड तो होती है भाई, क्योंकि एकदम इतने पैसे आ जाते हैं तो डिमांड तो बढ़ेगी, क्योंकि एक एक डॉक्टर है तो वो पांच मरीजों के ऊपर खड़ा है, कल को वो बोलेगा सौ मरीजों को देख, ऐसे थोड़ी हो सकता है यार। तो हर तक तो जाने के लिए टाइम तो चाहिए। बता दें कि कम से कम पंद्रह डॉक्टर्स मिले तो आइसोलेशन वार्ड के सभी चौदह वेंटिलेटर मरीजों को उनकी भर्ती का उनका इलाज संभव हो सकता था कि आइसोलेशन वार्ड में अब डॉक्टर स्टाफ नर्स मतलब ये उनकी संख्या बढ़ाई जा सकती है, ठीक है। तो वे सीटी स्कैन फ्री क्यों नहीं? तो सीटी स्कैन सीटी स्कैन बहुत महंगा भाई, मैं सीटी स्कैन करवा के आया हूँ, सच्ची बताऊँ तो, ठीक है। मैं सीटी स्कैन करवा के आया हूँ, सीटी स्कैन मेरा पड़ा साढ़े छः हज़ार रुपये का सीटी स्कैन करवाया था मैंने। और भाई साहब बस पूछो ना हमी, सिविल अस्पताल प्रबंधक ने भर्ती कोविड पेशेंट को सीटी स्कैन सुविधा फ्री देने संबंधित पत्र लिखा है। सीटी स्कैन से फेफड़ों पर संक्रमित का असर स्पष्ट दिखाई देता है, इसीलिए तो देखो तभी तो मैं बता रहा हूँ कि मैंने अपना सारा स्कैन करवाया था, क्योंकि ये चीज़ ऐसी होती है भाई, कई बार ऐसा होता कि ए, कुछ बीमारी कहाँ से नहीं पकड़ी जाती, कहाँ से नहीं पकड़ी जाती, ठीक है। तो मैंने सीटी स्कैन करवाया था, सीटी स्कैन में कोरोना की भी जांच है वो आ जाती है, ठीक है। अच्छा, और अब जो है मरीज को एक्सरे से दवा रहित दवा सहित अन्य तमाम सुविधाएं निःशुल्क मिलें तो। और अच्छा इसमें क्या बताया कि सैम्पलिंग बढ़ाने के लिए सैम्पलिंग सैम्पलिंग बढ़ाने के लिए तीस एल ई डी डिमांड, इसमें सैम्पलिंग के लिए दो तीन हज़ार के बीच में सैम्पलिंग हो सकती, सैम्पलिंग और भी फालतू बता देंगे, ठीक है। इससे फ्लू तक बस ये सीधी सीधी बात यही है भाई। अब आप लोगों को ड्यूटी लगाई जा सकती है और अपना प्रोटेक्शन आपको करना पड़ेगा, और जो ड्यूटी करना चाहता है, जो जा रहा है, तो अपना पूरी सेफ्टी बरते। ये अगर आपने कहीं पे भी ढील छोड़ दी ना भाई साहब, आप दिक्कत में आ सकते हो। देखो ये एक महामारी है और कोई भी महामारी साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। अपना हाथ में सैनिटाइज़र रखो, कहीं भी सैनिटाइज़ दिखे तो, क्योंकि सैनिटाइज ये होता कि अगर आपने एक बार सैनिटाइज हाथों कर लिया ना, उसके बाद आप लोगों के हाथों के ऊपर वायरस अगर कैसे भी टच होता तो वो अपना ऑटोमेटिकली मर जाता, क्योंकि अपने हाथ सैनिटाइज है, क्योंकि आपके हाथ पर चारों तरफ जहर ही लगा हुआ है, वो वो जहर काफ़ी देर तक असर, असर करता है। हालांकि मेरे को तो फिक्स तो पता नहीं, लेकिन फिर भी आइडिया के रूप में बता रहा हूँ कि तीस पैंतीस मिनट या घंटा तक तो अपने हाथों को मतलब प्रोटेक्शन करता ही है, <clears throat> ठीक है। तो हो सकता है कि आधे घंटे में या घंटे में कहीं बार बार सैनिटाइज मिले तो अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहिए और अपने फेस तक हाथ मत लेके जाइए। बात यही है मेन पूरी बात यही है। हो सके तो अपने गॉगल भी लगा लो, चश्मा लगा लो, कोई दिक्कत नहीं। कोई बोले फैशन कर रहा है, हाँ भाई कर रहे हैं, तेरा क्या जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दुनिया से मत डरो, दुनिया कहने की बनती है भाई साहब, ठीक है। तो किसी भाई टेंशन मत लो दोस्तों। अभी के लिए वीडियो में इतना ही। ये वीडियो सभी तक फैला देना, क्योंकि ये वीडियो ऐसी है जो कि इसमें सभी के लिए अच्छी न्यूज़ है कि भाई आप लोगों को संक्रमण से बचना है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं और नेक्स्ट वीडियो में। इसके ऊपर जो कार्रवाई होने वाली है वो नेक्स्ट मंथ से स्टार्ट होएगी मेरे हिसाब से, लेकिन अभी स्टार्ट होने वाली नहीं है, इसीलिए मैंने पहले वीडियो नहीं बनाना चाहता था, लेकिन फिर बाद में दस महीने महीने पुरानी न्यूज़ भी बताने को फ़ायदा नहीं बनता ना, इसलिए मैंने बता दी। ठीक है दोस्तों, okay bye, have a nice day.